नमस्कार दोस्तों मैं अजे जैश्वाल आपका श्वागत करता हूँ टेक्नोलोजी ये चैनल में मैं आज आप से इस वीडियो में बात करने वाला हूँ upcoming smartphones के बारे में जो कि आपको नवंबर मन्थ में देखने को मिल सकते ही ये कौन-कौन से smartphone से जानने के लिए आपको हमारे साथ इस वीडियो को आएंट तक देखना होगा अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कभी सब्सक्राइब कर ले और साथ में इस बेल आइकन को दबाक रख ले ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियो अप्लोड करूँ तो इसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके जो सबसे फस्ट स्मार्टफोन है वीवो वीट्वेंटी प्रो यह जो स्मार्टफोन है 5G स्मार्टफोन होगा यह स्मार्टफोन आपको नवंबर के एंड में देखने को मिल सकता है बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको 6.44 इंच का 122 5G यहाँ पर आपको 44 मेगाप्स के प्लस 2 मेगापिक्सल फ्रंट कामरा आपको देखने को मिल जाएκα बात करें इसे smartphone के RAM और internal storage के बारे में यहां पर आपको 8GB RAM 120 8GB internal storage के साथ यह smartphone आपको देखने को मिल जाएगा और साथ में आपको 4000 इमेज का बैटरी इसमें देखने को मिल जाएगा और यह जो smartphone है आपको Android 11 पर देखने को मिल जाएगा इसके बाद jonex smartphone माइक्रो मैक्स की तरफ से आपको देखने को मिल सकता है जो कि माइक्रो मैक्स ने अभी हाल में अनॉंस के उनका नया ब्रैंड आइन इस smartphone का जो price है 7000 के पास पास हो सकता है यह जो smartphone यह 3 नॉमबर को आपको देखने को मिल सकता है बात करें आई एने स्मार्टफोन के लेख हुए इस्पेक्स के बारे में डिस्प्ले की बात करें थे यहाँ पर आपको 6.5 इंच का HD Plus पैनल देखने को मिल सकता है बात करें इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में यहाँ पर आपको triple rear camera setup देखने को मिल सकता है 13 megapixel, 5 megapixel and 2 megapixel front camera के बारे में तो यहाँ पर आपको 13 megapixel का front camera देखने को मिल सकता है यह जो स्मार्टफोन है आपको IN1A नाम से देखने को मिल सकता है IN smartphone के जो भी specs मैंने बताए यह सारे specs एक leak है अभी यह स्मार्टफोन launch होने के बाद ही आपको पता चल पाएगा कि इसमें आपको क्या specs देखने को मिल सकते हैं इसके बाद जो नेक्स स्मार्टफोन है Realme X7 and X7 Pro यह जो स्मार्टफोन है 5G स्मार्टफोन है और यह स्मार्टफोन चाइना में launch हो चुका है चाइना में launch हुए price से अगर compare करें इंडिया के price में तो यहाँ पर आपको Realme X7 जो है आपको 25-30,000 के range में देखने को मिल सकता है और Realme X7 Pro आपको 30,000 के price range में देखने को मिल सकता है अगर इस price range में इंडिया में यही स्मार्टफोन लांच होते है तो अब तक का सबसे सचता 5G स्मार्टफोन होगा Realme 7X स्मार्टफोन के specs के बारे में दिस्पले की बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको 6.55 इंच का Super AMOLED देखने को मिल जाएगा बात करें इस स्मार्टफोन में प्रोसेसर के बारे में थे यहाँ पर आपको MediaTek Diamond City का 800U देखने को मिल जाएगा बात करें इस स्मार्टफोन के rear camera के बारे में थे यहाँ पर आपको 4 rear camera setup देखने को मिल जाएगा बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में ते यहाँ पर आपको 4300 इमेज का बैटरी देखने को मिल जाएगा और साथ में 65W Fast Charging Support देखने को मिल जाएगा Next इस स्मार्टफोन है OnePlus Nord N10 and N100 यह जो स्मार्टफोन है आपको नवंबर में देखने को मिल सकता है बात करें इस स्मार्टफोन के लेख हुए specs के बारे में ते यहाँ पर आपको 6.5 इंच का display देखने को मिल जाएगा बात करें इस स्मार्टफोन के processor के बारे में ते यहाँ पर आपको Snapdragon का 460 देखने को मिल जाएगा बात करें इस smartphone के front camera के बारे में ते यहां पर आपको 8 Megafixl का front camera देखने को मिल सकता है OnePlus के जो भी smartphone होते हैं मोज़ली उसमें आपको 3.5 mm का jack नहीं देखने को मिलता बट इस smartphone में आपको 3.5 mm का jack भी देखने को मिल जाएगा बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में थे यहां पर आपको 5000 इमेज का बैटरी देखने को मिल जाएगा यह जो सारे इस्पेक्स मैंने आपको OnePlus Nord N100 का बताया यह सारे एक लीक है इसके बाद जो नेक्स स्मार्टफोन है Google Pixel का आपको देखने को मिल सकता है अभी हाल में है Google Pixel 4A लाँच हुआ था अभी आपको नौमबर मन्त में Google Pixel 5A देखने को मिल सकता है Samsung की तरब से अभी कोई भी स्मार्टफोन क्लियर नहीं हुए है कि कौन सा स्मार्टफोन आपको नौमबर मन्त में देखने को मिल सकता है तो दोस्तो फिलाल इस वीडियो के लिए बसित नहीं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और नीचे कमेंट करके बताए कि आप इन सभी स्मार्टफोन में किस स्मार्टफोन का वेट करें थे अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी अभी सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे ही कमाल की वीडियो लाते रहता हूँ तो मिलते हैं नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई टेक केर कर दो कर दो